Hello friends, today we will study about overt diabetes, ठीक है, and effect of overt diabetes on the fetus. Overt diabetes basically होता क्या है? अभी तक हमने पढ़ा था Gestational Diabetes. Gestational Diabetes मतलब कि जो डायबिटीज मदर को pregnancy में हो गया, जो pregnancy में होता है वो मोस्ट लाइकली होता है two twenty four to twenty eight weeks of pregnancy पे। लेकिन Overt Diabetes का मतलब है कि फीमेल ऑलरेडी डायबिटिक है and its level goes uncontrolled, sugar का लेवल अनकंट्रोल हो गया ड्यूरिंग द pregnancy, ठीक है। तो उसकी वजह से क्या होता है, इसमें अगर हम पेशेंट का हीमोग्लोबिन ए वन सी का लेवल कराते हैं तो अगर लेस देन सेवन परसेंट है तो she is having least risk और either having no risk at all, ठीक है। अगर इसका हीमोग्लोबिन ए वन सी का लेवल सेवन टू एट पॉइंट फाइव परसेंट होता है अकॉर्डिंग टू स्टडीज हम देख रहे हैं, तो इसमें फाइव परसेंट रिस्क होता है कोई भी प्रॉब्लम होने का, baby को या मदर को प्रॉब्लम होने का। या अगर more than ten percent haemoglobin A one C की वैल्यू होती है तो रिस्क है twenty two percent to the fetus, ठीक है। ये जो होता है इसमें हम देखते हैं कि Overt Diabetes में जो baby को अफेक्ट होता है वो more likely in the five to eight weeks of pregnancy पे होता है। वो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उस टाइम में ऑर्गेनोजेनेसिस हो रही होती है। हमने Gestational Diabetes मेलाइटस में देखा कि वो सेकेंड ट्राइमेस्टर या थर्ड ट्राइमेस्टर में Gestational Diabetes डिटेक्ट होता है या होता ही तब है। लेकिन अगर ऑलरेडी फीमेल डायबिटिक है, उसके अंदर शुगर का लेवल अनकंट्रोल्ड हो जाता है तो वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर से स्टार्ट हो जाएगा। इसमें जब फर्स्ट ट्राइमेस्टर से स्टार्ट हो जाएगा तो baby को अफेक्ट करना स्टार्ट करेगा। क्यों? क्योंकि उस टाइम में ही ऑर्गेनोजेनेसिस स्टार्ट होती है, ठीक है। तो मोस्ट लाइकली ऐसे केसेस में स्पॉन्टेनियस एबॉर्शंस भी हो जाते हैं या रेकरेंट pregnancy लॉस के मतलब बहुत सारे पेशेंट की हिस्ट्री मिलेगी आपको रेकरेंट pregnancy लॉस की, ठीक है। अब इसमें मोस्ट कॉमनली सिस्टम कौन सा अफेक्ट होता है? First most common system affect होता है Cardiovascular System, ठीक है, जिसमें मोस्ट कॉमन प्रॉब्लम क्या होती है, मोस्ट कॉमन एनोमलीज क्या हो जाती है, वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट। और मोस्ट स्पेसिफिक पूछा जाए तो कौन सा होता है, ट्रांसपोजिशन ऑफ ग्रेट आर्टरीज। और अदर डिफेक्ट्स क्या क्या हो सकते हैं, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट्स हो सकता है, टेट्रालॉजी ऑफ फैलेट हो सकता हो सकता है, ट्रंकस आर्टरियोसस हो सकता है, हाइपोप्लास्टिक लेफ्ट हार्ट सिंड्रोम हो सकता है। These are the other anomalies can be there in the fetus, ठीक है। उसके बाद दूसरा सिस्टम हम पढ़ेंगे Nervous System में क्या अफेक्ट होता है। Nervous System में हम देखते हैं एनिनसेफेली हो सकती है, ठीक है, एनसेफेलोसील हो सकता है, मेनिंगोसील हो सकता है, ठीक है। और साथ में और क्या मिल सकता है, स्पाइना बाइफिडा मिल सकता है, हाइड्रोकेफेलस हो सकता है। फिर हम देखेंगे Skeletal System. हम इसमें सिस्टम वाइज स्टडी कर रहे हैं कि हमने पहले Cardiovascular System को देखा कि जो मोस्ट कॉमनली अफेक्टेड सिस्टम वही है, सेकंड मोस्ट कॉमन है nervous system, third is skeletal system. Skeletal system में क्या हो सकता है, कॉडल रिग्रेशन सिंड्रोम हो सकता है जो कि मोस्ट स्पेसिफिक एनोमली होती है ओवरऑल देखा जाए तो, ठीक है। उसके बाद दूसरा हो सकता है सैक्रल एजेनेसिस हो सकती है।
चौथा सिस्टम अफेक्ट होता है genito urinary system. Genito urinary system में क्या हो सकता है? पॉलीसिस्टिक किडनी डिजीज हो सकती है, डुप्लीकेशन ऑफ यूरिटर हो सकता है, ठीक है, और हाइड्रोनेफ्रोसिस भी हो सकती है, रीनल एजेनेसिस भी हो सकती है, ठीक है। It may or may not happen, लेकिन ये ये चांसेस हैं ये ये होने के, ठीक है। फिर दूसरा होता है Gastrointestinal System. पांचवा सिस्टम अफेक्ट हो सकता है Gastrointestinal System. उसमें क्या क्या हो सकता है? Gastrointestinal System में हम यहाँ से लेंगे ट्रैकियोइसोफेजल फिस्टुला हो सकता है, ड्यूडेनल एट्रेशिया हो सकता है, एनल या रेक्टल एट्रेशिया हो सकता है। और एक और एनोमली है जो कि सेकेंड ट्राइमेस्टर में डिटेक्ट होती है, that is called as small left colon syndrome, ठीक है। अभी तक हमने जितनी एनोमलीज पढ़ी वो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में डिटेक्ट होती है क्योंकि ऑर्गेनोजेनेसिस फर्स्ट ट्राइमेस्टर में होती है, लेकिन except small left colon syndrome, ठीक है, जो कि सेकेंड ट्राइमेस्टर में डिटेक्ट होती है। ये इसमें इंटेस्टाइन ऑब्स्ट्रक्शन के फीचर्स आते हैं and it will mimic like meconium plug syndrome, ठीक है। Thank you and we will study the screening and the diagnosis protocols of gestational diabetes in our le- next lectures. So stay tuned and please subscribe and share my channel. Thank you.